नमस्कार दोस्तों, welcome to BYJU'S government exam prep channel. दोस्तों आज हम लोग daily current affairs में डिस्कस करेंगे 13th August 2021 के न्यूज़पेपर में से, जो कि आपके exam CHSL, combined graduate level, NTPC, intelligence bureau, CPUSI, Delhi police, PET and other state services exam के साथ साथ बैंकिंग अवेयरनेस के लिए भी यह हेल्प करेगी। तो आइए डिस्कस करते हैं। आज का फर्स्ट सेगमेंट है नेशनल अफेयर्स। तो राष्ट्रीय मामलों में Indore becomes India's first water plus city. दोस्तों मध्य प्रदेश का Indore भारत का पहला Water Plus city घोषित किया गया है, यानी Indore has been consistently number 1 in cleanliness, यानी यह स्वच्छता में Indore लगातार नंबर 1 पर है। तो इस तरह से यह कह सकते हैं कि पिछले 5 वर्षों से यह लगातार स्वच्छता सूचकांक में प्रथम स्थान पर आ रहा है और Indore देश की पहली Water Plus city होने का गौरव भी हासिल कर लिया है। All this has become possible after stopping the sewerage from entering the rivers, यानी जो नदियों में से सीवेज को जाने से रोकने के बाद संभव हुआ है। यही कारण है कि इसे स्वच्छ शहरों की गिनती में सबसे ऊपर रखा गया है। तो every day 312 MLD of water is being clean in the city, यानी 312 MLD पानी रोज यहां पर साफ हो रहा है। तो Indore जो municipal corporation has got 100% mark, यानी 100% अंक मिले हैं। इस तरह से Indore has met all the 12 criteria set for Water Plus city by beating 250 city, यानी 250 शहरों को मात देकर 12 मापदंडों पर वह खरा उतरा है। 84 cities of the country participated for this title. तो यह 84 रा-, शहरों ने इसमें पार्टिसिपेट किया, जिसमें 33 शहरों को सत्यापन में उचित पाया गया। तो the title of water plus is given to those cities which have met all the standard of ODF double plus. तो इस तरह से गंदी चीजों को ट्रीट कर पर्यावरण में छोड़ा जाता हो यहाँ, और साथ-साथ ट्रीटेड वेस्ट वाटर का फिर से यूज किया जाता हो, तो जो इन मानकों पर खरा उतरता है उसे ही Water Plus city का टाइटल दिया जाता है। ये पॉइंट ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों, UP Government renames Kakori षड्यंत्र जिसे कहा जाता था, काकोरी कांड कहा जाता था, अब इसका नाम Kakori Train Action रख दिया गया है। दोस्तों, काकोरी कांड का नाम बदलकर Kakori Train Action कर दिया गया है। काकोरी घटना 9 अगस्त 1925 को हुई थी, यानी लखनऊ से कुछ ही दूर में यह घटना घटित हुई थी। तो लूटने के लिए फांसी पर लटकाए गए क्रांतिकारियों को श्रद्धांजलि देने के लिए ऐतिहासिक स्वतंत्रता आंदोलन कार्यक्रम काकोरी ट्रेन षड्यंत्र का नाम बदलकर Kakori Train Action कर दिया गया है या कार्रवाई कर दिया गया है। तो the government official highlighted that the revolutionaries were a bunch of passionate people and their single goal was the independence of the country from British. यानी इन लोगों का जो यह इसको जो षड्यंत्र बोला गया, यानी हमारे आंदोलनकारियों का एक तरह से देखा जाए तो यह अपमान है, क्योंकि वह भारत की स्वतंत्रता के लिए संघर्षरत थे। ऐसे में उन्हों, उन लोगों ने इस काकोरी की जो घटना की, तो यही कारण है कि सरकार ने इसे कांड को कार्रवाई में बदलने का निर्णय लिया। और काकोरी जो ट्रेन एक्शन था, देखिए यहाँ पर इसे हमने काकोरी कांड नहीं लिखा, Kakori Train Action अब लिख दिया। तो यह 9 अगस्त 1925 को घटे काकोरी जो यह एक्शन है, इसको हमेशा राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, राजेंद्र प्रसाद लाहिड़ी और अन्य कई क्रांतिकारियों के लिए जाना जाता है। दोस्तों, ये सब हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन से जुड़े हुए रिवोल्यूशनरीज थे। और दोस्तों, this incident is related to the robbery in a train which had started from Kakori on August 9 to 1925. तो यह 9 अगस्त 1925 को काकोरी से चली थी। आंदोलनकारियों ने इस ट्रेन को लूटने का प्लान बनाया। हालांकि मात्र 4000 समथिंग रुपए वहां पर लूट में आए थे, लेकिन इससे पूरे अंग्रेजों की नींद हराम हो गई। तो यानी ट्रेन लखनऊ से करीब 8 मील ही दूर चली थी, तो बैठे क्रांतिकारियों ने इस गाड़ी को रुकवाया और लूट लिया। इसमें माउजर वगैरह, जर्मन माउजर का इस्तेमाल किया गया और अंग्रेजों के सरकारी खजाने से 4000 रुपए लूट लिए गए। तो काकोरी कांड के आरोप में राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां, रोशन सिंह को फांसी दे दी गई और इसके बारे में विस्तार से भगत सिंह ने अपनी पुस्तक में लिखा है इनके बारे में। तो यह जो है घटना याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं इंटरनेशनल अफेयर्स में। Pakistan successfully test fire surface to surface nuclear powered ballistic missile. दोस्तों, इसका नाम गजनवी है, याद रखेंगे, इसका नाम गजनवी है। तो पाकिस्तान ने सतह से सतह पर प्रहार करने वाली परमाणु क्षमता संपन्न बैलिस्टिक मिसाइल का सक्सेसफुल टेस्ट किया है, यानी परीक-, सफल परीक्षण किया है, जो 290 किलोमीटर तक के लक्ष्यों पर निशाना साध सकती है। पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अल्वी साहब हैं और प्रधानमंत्री इमरान खान ने सेना, वैज्ञानिकों और इंजीनियरों को इन्होंने बधाई दी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों आज हम दोनों पड़ोसी मुल्कों को लिए हैं और दोनों पड़ोसी मुल्क से हमारे संबंध अच्छे नहीं हैं। दोनों आए दिन हम लोगों को जो है परेशान करने का प्रयास करते हैं, लेकिन भारत दोनों तरफ चौकन्ना रहता है। यानी अगर हम बात करें तो इधर पाकिस्तान है और इधर चीन है, यह दोनों भारत को डिस्टर्ब करने का प्रयास करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी ड्रैगन सैकड़ों परमाणु मिसाइलों के लिए बना रहा है तीसरा अड्डा, और यह तीसरा अड्डा देख रहे हैं ना, ये ब्लू में है, यहां पर वह बना रहा है, जिलन ताई में बनाया जा रहा है, यह ताइवान के पास में है। तो Chinese dragon has started building a third massive base to hide its killer missiles, और satellite image have shown that this third missile base is being built in Jilantai. ये देख रहे हैं ना, यहां पर यह रख रहा है सौ से अधिक मिसाइलों को। तो इस ठिकाने पर चीन की सौ नई D F forty one intercontinental मिसाइलों को रखा जा सकेगा, और यह अमेरिकी खुफिया एजेंसी ने सैटेलाइट तस्वीरों से यह प्राप्त किया है। तो इस तरह से चीन का यह तीसरा ठिकाना होगा, दो अन्य ठिकाने भी पहले से मौजूद हैं। तो इस तरह से चीन अपनी ताकत को लगातार बढ़ा रहा है। चीन ने अभी बड़ी तादाद में मिसाइलों को पनडुब्बी, जमीन और रेल मोबाइल लॉन्चर पर तैनात कर रखा है। तो इससे चीन के अन्य दो मिसाइलें, साइलो, ये बहुत ही महत्वपूर्ण मिसाइल है, यह इस पे और इसने हामी और यूमेन इलाके में भी बनाया जा रहा है। तो माना जाता है कि इन जगहों पर एक सौ दस, एक सौ दस मिसाइलों को रखने की जगह है। इस तरह से वैज्ञानिकों का कहना है कि नई विस्तार की तीन वजह हो सकती हैं। चीन क्यों इस तरह से विस्तार कर रहा है? क्यों? क्योंकि चीन अब विश्व का सबसे सुपर पावर बनना चाह रहा है। तो ऐसे में पहला जो वजह है कि चीन जब अपनी बढ़ी हुई आर्थिक, तकनीकी और सैन्य ताकत के मुताबिक परमाणु बमों का जखीरा बनाना चाहता है। दूसरा यह है कि चीन अमेरिका के मिसाइल डिफेंस और भारत के बढ़ते परमाणु हथियारों से टेंशन में है। यही कारण है कि वह इस तरह के तीन स्थानों पर रखेगा। तो मान लीजिए कि यहां पर अगर अमेरिका अटैक करता है तो यहां की परमाणु मिसाइलें बच जाएंगी। तो इसलिए यह तीन में कहां पर ज्यादा मिसाइलों को रखा है, यह जो है इस वजह से यह तीन बना रहा है। और तीसरा जो महत्वपूर्ण कारण है कि भारत इन दिनों बहुत तेजी से अपनी परमाणु ताकत को बढ़ा रहा है। इसी तरह से रूस ने हाइपरसोनिक और ऑटोनॉमस हथियारों को बना लेने का भी ऐलान किया है। तो संभावना यही है कि चीन इन सब के खिलाफ प्रभावी ताकत हासिल करना चाहता है और चीन को डर है कि उसकी मिसाइलें दुश्मनों के हमले में तबाह हो सकती हैं। ऐसे में वह दो सौ से ज़्यादा मिसाइल जो है साइलो बना रहा है। बताया ना कि साइलो को 2200 से ज़्यादा बना रहा है और दो जगहों पर ठिकाने बनाने से अमेरिका को यह पता नहीं चल पाएगा कि कहां पर ज़्यादा परमाणु मिसाइलें हैं। दरअसल देश, हर देश परमाणु डिटरेंस के लिए अपने हथियारों को अलग-अलग तैनात रखता है। अगर कोई देश परमाणु हमला करता है तो इन ठिकानों पर तैनात मिसाइलें जवाबी कार्रवाई के लिए फायर की जा सकती हैं। तो यह देख रहे हैं कि किस तरह से अपनी रक्षा पंक्ति को मजबूत कर रहा है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, India rank 122nd in new global youth development index. सीधे सीधे याद रखिएगा, वैश्विक युवा विकास सूचकांक में भारत का 122वां स्थान है 181 कंट्रीज में, ये ध्यान रखेंगे। तो the triennial ranking of youth development found India among the top 5 riser, यानी जो शुरू जो पांच जो वृद्धि देखी गई है 2010 और 18 के बीच में, तो शीर्ष पांच में अपना भारत भी शामिल है। चूंकि औसतन वृद्धि पंद्रह दशमलव चौहत्तर प्रतिशत की वृद्धि हुई है। तो इस तरह से यह इसमें जैसे पांच सुधारकर्ता देशों में अफगानिस्तान, भारत, रूस, इथोपिया, बुर्किना फासो यह अफ्रीका महाद्वीप में स्थित देश है। इस तरह से, और स्लोवेनिया, नॉर्वे, माल्टा, डेनमार्क ये और के बाद सिंगापुर सबसे ऊपर है। इसी तरह से चाड ये अफ्रीका महाद्वीप में देश है, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक ये भी अफ्रीका का, साउथ सूडान अफ्रीका का, अफगानिस्तान एंड नाइजर भी अफ्रीका का, इन लास्ट रिस्पेक्टिवली यानी अंतिम स्थान पर हैं। देख रहे हैं ना, सारे अल्प विकसित देश ही हैं। तो इस तरह से the index rank countries between 0.00 यानी लोएस्ट से लेकर 1.00 highest according to youth education, employment, health, equality and inclusion, development of peace and security and political civic participation. इन सब मानकों के आधार पर यह इंडेक्स तैयार किया जाता है। तो 27 इसके इंडिकेटर्स हैं। 15 से 29 वर्ष की आयु के बीच के दुनिया के 180 करोड़ लोगों की स्थिति को यह प्रदर्शित करता है। तो यह पॉइंट भी ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं दोस्तों important scheme, commission and committee में। आज हम बात करेंगे integrated child development scheme ICDS programme. दोस्तों यह सेकेंड अक्टूबर 1975 को स्टार्ट किया गया था महिला एवं विकास बाल विकास मंत्रालय के द्वारा। Integrated Child Development स्कीम और integrated child development scheme is a scheme to provide an integrated package of health, nutrition and educational services to children up to 6 year of age, pregnant women and lactating women. तो इस तरह से कह सकते हैं कि यह 6 वर्ष तक के उम्र के बच्चों, गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को स्वास्थ्य, पोषण और शैक्षणिक सेवाओं का एकीकृत पैकेज प्रदान करने की यह योजना है। इसका उद्देश्य ही है कि उनकी स्वास्थ्य में सुधार लाना, विभिन्न विभागों के बीच नीति और क्रियान्वयन में समन्वय को प्राप्त करना, डेथ रेट, विकृति, कुपोषण, स्कूल छोड़ने की घटनाओं को कम करना, प्रोटीन कैलोरी मतलब कितनी कैलोरी ऊर्जा उनको दी जा रही, कितना प्रोटीन दिया जा रहा है, माताओं को 600 कैलोरी ऊर्जा और 18 से 20 ग्राम प्रोटीन देना, यह सब इसी योजना के तहत है। और यहाँ पर देख रहे हैं कि बाल विकास को बढ़ावा देने के लिए आंगनवाड़ी केंद्रों की स्थापना, यह बहुत महत्वपूर्ण है। यह पूछ लेगा कि किस योजना के तहत आंगनवाड़ी केंद्रों की स्थापना की गई, इस तरह से याद रखेंगे। अब बढ़ते हैं एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी में। आज हम फिर से एक संस्थान की बात कर रहे हैं, भारतीय वन अनुसंधान संस्थान। वैश्विक स्तर का यह संस्थान है। The Indian Forest Research Institute located in the city of Dehradun is the largest forest based training institute in India. और most of the forest officers in India get trained in this institute. और the building of the Forest Research Institute is very magnificent and it also houses a museum. यानी वन अनुसंधान संस्थान का भवन बहुत सुंदर और इसमें एक संग्रहालय म्यूजियम भी है। और इन 1906 इंपीरियल फॉरेस्ट इंस्टीट्यूट के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। Indian Council of Forest Research and Education के अंतर्गत यह एक इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है। और यह जो इंस्टीट्यूट है, its style is Greco Roman architecture and its main building has been declared a national heritage. इसको राष्ट्रीय विरासत घोषित किया जा चुका है। और इसका जो इनॉग्रेशन हुआ था 1921 में, वन से संबंधित हर प्रकार के अनुसंधान के लिए यह प्रसिद्ध है और यह दुनिया भर में प्रसिद्ध है। 2000 एकड़ में फैला हुआ एफआरआई का डिजाइन विलियम लुटियंस द्वारा किया गया था और इसमें 7 संग्रहालय हैं। तिब्बत से लेकर सिंगापुर तक के सभी तरह के पेड़ पौधे यहाँ पर हैं, इसीलिए देहरादून का इसे पहचान कहा जाता है। अब नेशनल इंटरनेशनल पर्सनालिटी में Kamlesh Kumar Pant appointed as NPPA। तो एनपीपीए क्या है? नेशनल फार्मास्यूटिकल प्राइसिंग अथॉरिटी का अध्यक्ष इनको नियुक्त किया गया है। इससे पहले शुभ्रा सिंह हुआ करती थी, याद रखेंगे। और यह जो है एनपीपीए क्या है? तो यह राष्ट्रीय औषध मूल्य निर्धारण प्राधिकरण भारत सरकार के रसायन एवं उर्वरक मंत्रालय के रसायन और पेट्रो रसायन विभाग के अधीन विशेषज्ञों का एक स्वतंत्र निकाय है। This authority plays a role in pricing of medicine. और दोस्तों इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। 1997 में इसकी स्थापना हुई थी। अब वर्तमान अध्यक्ष कमलेश कुमार पंत जी हैं। यह फार्मास्यूटिकल विभाग से संबंधित यह एजेंसी इसकी जो पेरेंट एजेंसी है। अब बढ़ते हैं दोस्तों बुक्स एंड अवार्ड्स में। आज हम बात करेंगे बहुत ही चर्चित खुशवंत सिंह, जो कि अब इस दुनिया में नहीं रहे, लेकिन बहुत ही अच्छी अच्छी किताबें उन्होंने लिखी थी। ट्रेन टू पाकिस्तान बहुत ही फेमस थी। I shall not hear a nightingale, the portrait of a lady, why I supported the emergency, Delhi a novel. इसे 25 वर्ष लग गया था इनको लिखने में। दोस्तों 2007 में इन्हें भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान, दूसरा सर्वोच्च, ध्यान रखें सर्वोच्च है भारत रत्न, दूसरा क्या है दूसरा जो सर्वोच्च सम्मान है वह पद्म विभूषण इन्हें 2007 में दिया गया था। अब बढ़ते हैं दोस्तों banking and finance related news में। Number of billionaires in India decrease, Bharat में घटी अरबपतियों की संख्या। ऐसा सदन में हमारे देश की जो वित्त मंत्री हैं, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण ने कहा। उन्होंने बताया कि 100 करोड़ रुपए या उससे अधिक की आमदनी दिखाने वाले व्यक्तियों की संख्या 2020-21 में 136 थी, जबकि 1920 में 141 थी और 18-19 में तो ये मात्र 77 थे, तो यह घटी है। तो केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के पास उपलब्ध सूचना के अनुसार अरबपति शब्द की कोई विधायी या प्रशासनिक परिभाषा नहीं है। क्यों? क्योंकि संपत्ति कर को 2016 में ही समाप्त कर दिया गया था, वेल्थ टैक्स को। इसीलिए सीबीडीटी एक व्यक्तिगत करदाता की पूरी संपत्ति के बारे में कोई और जानकारी नहीं लेता है। अब बढ़ते हैं दोस्तों स्पोर्ट न्यूज में। राफेल नडाल, इनका नाम तो सुना ही होगा, 20 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन हैं और अब out of Toronto tournament due to leg injury, और इसकी वजह से कहा जा रहा है कि यूएस ओपन में भी इनका खेलना संदिग्ध है। Former world number 1 Spanish tennis player Rafael Nadal has pulled out the National Bank Open tennis tournament with a left leg injury which has hit is US Open preparation. तो इस तरह से यूएस ओपन की तैयारियों को भी झटका लग सकता है। इस it was his first tournament in nearly 2 month after losing to Serbia's Novak जोकोविच in the semifinal of the French Open. French Open में यह नोवाक जोकोविच से हार गए थे, उसके बाद यह खेल रहे थे, लेकिन इनके पैर में इंजरी हुई है। तो इस तरह से अब जो है यह इस खेल से अपना नाम वापस ले लिए हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों, कोलकाता में डूरंड कप के 130वें संस्करण का आयोजन होगा। दोस्तों यह विश्व का तीसरा और एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल कप प्रतियोगिता है डूरंड कप। तो यह दुनिया का तीसरा और एशिया का सबसे पुराना, ध्यान रखेंगे। कोलकाता में एक साल लेट हो गया है। तो यह जो है 5 सितंबर से 3 अक्टूबर के बीच 4 सप्ताह तक चलने वाले टूर्नामेंट की मेजबानी कोलकाता करेगा। देश भर में कुल 16 टीमें प्रतिष्ठित ट्रॉफी जीतने के लिए प्रतिस्पर्धा करेंगी। और दोस्तों पहली बार टूर्नामेंट 1888 में डगशाई हिमाचल प्रदेश में आयोजित किया गया था। इसका नाम मोर्टिमर डूरंड के नाम पर रखा गया, जो उसमें भारत के प्रभारी विदेश सचिव थे। और मोहन बागान तथा ईस्ट बंगाल डूरंड कप के इतिहास में सबसे ज्यादा 16-16 बार यह खिताब जीत चुकी हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। अब बढ़ते हैं इंपॉर्टेंट डेज में। दोस्तों आज वर्ल्ड ऑर्गन डोनेशन डे है, विश्व अंगदान दिवस है। तो यह हर साल 13 अगस्त को मनाया जाता है। This day is mean to encourage people to donate their healthy organ to save someone else life after death. यानी मरने के बाद लोग लिखते हैं ना कि हम अपना अंग दान कर देंगे, तो donating organ like kidneys, heart, eyes, lungs can will save lives for people suffering from chronic disease.
अगर जो है उनको दान कर दिया जाता है तो बचाया जा सकता है। और भारत अपना अंगदान दिवस 27 नवंबर को मनाता है। The first successful organ transplant was perform in US in 1954। यही कारण है कि 1990 का नोबेल पुरस्कार दिया गया था डॉक्टर जोसेफ मरे को फिजियोलॉजी और मेडिसिन में। उन्होंने जो जुड़वा भाइयों रोनाल्ड और रिचर्ड हेरी के बीच सफलतापूर्वक किडनी प्रत्यारोपण किया था। और दोस्तों ये जो ऑर्गन डोनेशन है वो दो प्रकार का, एक जीवित अंगदान होता है, एक मृतक। मरने के बाद उसकी बॉडी में जो भी स्वस्थ जो चीजें हैं उसको किडनी या लीवर इन सब का प्रयोग किया जा सकता है। इसी तरह से जीवित व्यक्ति भी, चूंकि किडनी दो होती है, एक किडनी से भी काम चलाया जा सकता है। तो कई लोग आपने सुना होगा कि अपने परिवार में अपने बच्चे ने अपने पिता को किडनी देकर के उनकी जान को बचाया। तो इस तरह से दो प्रकार की तरह दो प्रकार के अंगदान हो सकते हैं। अब बढ़ते हैं दोस्तों, let us talk about some important fact में हम चर्चा कर रहे हैं संवैधानिक इतिहास की। और दोस्तों जैसा कि कुछ स्टूडेंट ने लिखा है कि अठारह सौ सत्तावन का जो है उसको हम फिर से इतिहास वाली सीरीज में फिर से आपको 1857 का पूरी तरह से रिवोल्ट के बारे में बताएंगे। यह संवैधानिक इतिहास है तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा इतिहास इसमें टच करते हैं। तो अब आता है 1892 का इंडिया काउंसिल एक्ट। इसके आने के पीछे क्या कारण था? इसके आने के पीछे कहा जाता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, यानी 1861 से भारतीय अधिनियम से ये भारतीय संतुष्ट नहीं थे। क्यों नहीं संतुष्ट थे? चूंकि गैर सरकारी तत्व जो थे वे जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करते थे। वो बड़े-बड़े जमींदार, अवकाश प्राप्त अधिकारी थे जो जनता की पीड़ा को समझते ही नहीं थे। जैसे आज के नेता हैं जो कि जनता की पीड़ा को समझ नहीं पाते हैं, जो ग्रास रूट पे वर्क कर रहे हैं वही समझते हैं। तो इस तरह से उस समय स्थिति थी। यही कारण है कि वहां पर असंतोष था। और दोस्तों फिर 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इसके गठन के पीछे क्या कारण था? तो कांग्रेस के गठन के पीछे जो एओ ह्यूम साहब हैं उन्होंने लॉर्ड डफरिन साहब को बताया। नहीं, यह 1878 की बात है कि वह जो है पूरे भारत का भ्रमण करके एओ ह्यूम साहब आए और उन्होंने बताया कि अठारह सौ सत्तावन से भी बड़ा विद्रोह हो सकता है। तो ऐसे में लॉर्ड डफरिन साहब की स्थिति काफी खराब हो गई। उन्होंने कहा कि क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि एक तब ए ह्यूम साहब ने उन्हें राय दी कि एक ऐसा हम संगठन बनाते हैं कि उसमें कुछ भारतीयों को भी रखा जाए जिससे कि हम कम से कम आंदोलन के समय सेफ रह सकें। और इधर भारतीय क्या था कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद से अंग्रेजों ने इतनी ज्यादा पीड़ाएं दी कि वह पीड़ा सहते सहते थक चुके थे। ऐसे में वो भी चाहते थे कि कोई ऐसा संगठन बनाया जाए जिसमें अंग्रेजों को भी रखा जाए। तो इस तरह से कह सकते हैं कि दोनों तरफ स्वार्थ था, तो उसी से उत्पन्न यह पौधा कांग्रेस अठारह में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई और 1885 में एलन ऑक्टेवियन एक तरह से फादर ऑफ कांग्रेस कहा जाता है, कांग्रेस का जन्मदाता कहा जाता है, और पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी हुए और इसमें 72 मेंबर्स पार्टिसिपेट किए, सब खुश हुए, खूब माला फूल एक दूसरे को चढ़ाए। और फिर उसके बाद 86 में दादा भाई नौरोजी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हुए और 87 में बदरुद्दीन तैयब जी पहले मुस्लिम अध्यक्ष बने और यहीं से कांग्रेस यू टर्न लेना शुरू कर दिया। उसने कहा भाई इस तरह से हम बैठकें करने से कोई मतलब है नहीं, हमें भी अधिकार चाहिए, हमें भी जो है संसद में मतलब बजट सत्र में बोलने का अधिकार, हमारे सदस्यों को निर्वाचन हो, जो ये इस तरह के सदस्य चुन के जा रहे हैं ये हमारे किसी काम के नहीं हैं। हम स्वतंत्रता तो नहीं चाह रहे हैं अभी, लेकिन कम से कम हमको पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाए, हम अपने देश की जनता के लिए कम से कम हितकर कार्य कर सके। तब जो है फिर अंग्रेज नाराज हुए। इसीलिए 1888 में लॉर्ड डफरिन कहता है कि कांग्रेस अल्पसंख्यकों का एक समूह है और यह गलत बात कर रहा है। यही कारण है कि 1888 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में पहला अंग्रेज अध्यक्ष जॉर्ज यूले को बनाया गया, ठीक है। लेकिन बात रुकी नहीं और उसी की परिणति हुई 1892 का इंडिया काउंसिल एक्ट। समझ में आई बात? तो अठारह सौ बानवे का भारत परिषद अधिनियम इंग्लैंड से ही उसमें पारित किया गया और यह कहलाया। और यहीं पर देखा जाए तो केंद्रीय परिषद में जो संख्या थी 10 से बढ़ाकर 16 कर दी गई अतिरिक्त संख्या, और अतिरिक्त जो सदस्य थे वह सब भारत के ही रहेंगे, अब मतलब बात की गई, और सदस्यों को और अधिक अधिक अधिकार मिले। इनडायरेक्ट वोटिंग इंट्रोड्यूस हुआ, प्रश्न पूछने का अधिकार मिला, लेकिन अब उसको जो है प्रश्न का उत्तर दे या ना दे ये अंग्रेजों पर निर्भर। हालांकि भारत इतने से ही प्रसन्न था, लेकिन धीरे धीरे देख रहे हैं विकास हो रहा है, हम अपनी बातों को मनवा रहे हैं। तो इस तरह से विधान परिषद के गैर सारी सरकारी सदस्यों के अप्रत्यक्ष निर्वाचन की व्यवस्था की गई। तो यह अठारह सौ बानवे का एक्ट। फिर उसके बाद 1909 का भारत परिषद अधिनियम, ये बहुत ही गलत अधिनियम एक तरह से कह सकते हैं आया। हालांकि बहुत सारे अधिकार हमें मिले, लेकिन यह जो है एक तरह से देखा जाए तो हिंदू और मुसलमानों के बीच जो है कह सकते हैं वैमनस्यता का बीज यहीं पर बो दिया गया था। वो ही उसकी परिणति 1947 में भारत का विभाजन के रूप में हुई। तो दोस्तों यह जो काल था, खासकर 1905 से लेकर के 1910 के बीच का जो काल था, इस पीरियड में अंग्रेज जो है मुसलमानों के प्रति उनका रवैया बहुत ही प्रेमपूर्वक हो गया था। क्योंकि अब यह जान गए थे कि इन भारतीयों को सिर्फ एक ही बात से हराया जा सकता है कि इनको आपस में तोड़ दिया जाए, यानी फूट डालो और राज करो, divide and divide divide and rule, यानी बांटो और राज करो। तो 1905 में इसकी थोड़ी सी मैं इतिहास में फिर चलूंगा, तो 1905 में जब जो है लॉर्ड कर्जन वाइसराय हुआ करता था, फूट डालो और राज करो की नीति, और उसने दिमाग लगाया, बंग, जो पश्चिम बंगाल था उसका विभाजन कर दिया। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन कर दिया। अब बंगाल के विभाजन के उपरांत देखा होगा आपने कि मुस्लिम कम से कम साढ़े तीन करोड़ मुस्लिम अलग हो गए, एक करोड़ बीस लाख हिंदुओं को अलग कर दिया गया इधर। अब क्या हुआ कि यह अंग्रेज इससे यह जान गए कि अब मुसलमानों को अलग कर दिया जाए, हिंदुओं को। अब वह मुसलमानों से अलग मीटिंग करने लगे और उसी की परिणति हुई कि 1906 में सलीमुल्लाह खां और आगा खां ने ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना कर दी और अंग्रेज बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने कहा हम लोगों ने जो बॉल डाली थी एकदम सही जा रही है। और इस तरह से अब क्या है, कांग्रेस इसका विरोध करने लगी। इस तरह से हम करेंगे तो कैसे स्वतंत्रता प्राप्त कर सकते हैं, इतने सारे संगठन अगर बन जाएंगे। अब जो है अंग्रेजों ने मुसलमानों के मन में यह भ्रांति पैदा करना स्टार्ट कर दिया कि देखिए आपका हित नहीं चाहती है कांग्रेस, कांग्रेस से बड़ा संगठन आप बना सकते हो। और यही कारण है कि आगा खान ने मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग कर दी। वह जाकर के मानटे और मिर्लो साहब से मिल गए। और दोस्तों तो 1900 अब अभी देखिए यहीं पर नहीं रुक रहा है, 1907 में कांग्रेस ही दो भागों में बढ़ गई, गरम दल और नरम दल, सूरत अधिवेशन में। अब अंग्रेजों के मन में और लड्डू फूट रहे हैं कि लो अब तो कांग्रेस ही टूट गई। और 1908 में जो गरम दल के नेता थे बाल गंगाधर तिलक को मांडले जेल भेज दिया गया। अब रास्ता एकदम साफ हो गया और 1909 का मार्ले मिंटो रिफॉर्म आ गया। तो इस तरह से मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचन यानी सेपरेट इलेक्टोरेट फॉर मुस्लिम, यह जो है सांप्रदायिकता के आधार पर कर दिया। और यह बहुत घिनौना कह सकते हैं कि एक तरह से देखा जाए तो हिंदू मुसलमानों के बीच गहरी ट्रेंच बना दिया यह मार्ले और मिंटो रिफॉर्म ने। तो इस तरह से 1909 के भारत परिषद अधिनियम को मार्ले मिंटो रिफॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। तो यह सारे फैक्ट हैं, इन्हें ध्यान रखिएगा। यहाँ पर देख रहे हैं पृथक निर्वाचन प्रणाली की व्यवस्था की गई। अब बढ़ते हैं आप लोगों सेक्शन में जो कि बहुत ही अच्छा उत्तर दे रहे हैं। आज उत्तर देने वालों में हैं श्रवण खालिंग, एस के, नीतू गौतम, सपना, मिली, एस कुंदन, एकता, सूरज उपाध्याय, अभय रिथोरिया, प्रदीप वर्मा, भूषण सिंह, रेणु पांडे, साई तेजा डुग्गी, पूर्णिमा जायसवाल, स्वागतिका दलाई, संजय नेगी, निशाकांत तिवारी, मुस्कान हरुण शेख, रेणु बाला, विनोद जायसवाल, अभिषेक यादव, रवि पटेल, सतीश कुमार दुबे, स्नेहा शर्मा, पृथ्वी, इतने लोगों ने कमेंट और उत्तर दोनों दिया है। आशा करता हूं कि आज और ज्यादा से ज्यादा लोग उत्तर देंगे। पूर्णिमा जायसवाल ने पूछा है पोर्टफोलियो सिस्टम क्या है। तो पोर्टफोलियो सिस्टम को 1859 में लॉर्ड कैनिंग द्वारा भारत में लागू किया गया था। इस सिस्टम के अंतर्गत जो बहुत सारी ब्रांच में शासन को डिवाइड कर, यानी विभागों में बंटवारा कर दिया गया। तो इस तरह से अलग-अलग ब्रांचेज में बांट दिया गया, विभागों का बंटवारा कर दिया गया। अब आते हैं आज के पहले प्रश्न में, which has become India's first water plus city? Bhopal, Chennai, Mysore, Indore. And next question है, when had Kakori train action taken place? 1920, 1923, 1925 या 1926। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which surface to surface nuclear capable ballistic missile has been test fire by Pakistan? Ghaznavi, Gauri, Nawaz या नूर। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, which rank has India achieved in new global youth development index? 120, 122, 123 and 124। And next question है, in which year was Integrated Child Development Scheme started? 1975, 78, 80 या 1985। And next question है, who has been appointed as the chairman of the National Pharmaceutical Pricing Authority, जिसे NPPA कहा जाता है? Shubhra Singh, Saurabh Pant, Kamal Singh, Kamlesh Kumar Pant. And next question है, which of the following book has been written by Khushwant Singh? Train to Pakistan, a bend in the river, eating wasps, a suitable boy. And next question है, with which sport is Durand Cup associated? Durand Cup का संबंध किस खेल से है, यानी क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल या टेनिस। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, when is the world organ donation day observed? 9th August, 10th August, 11 या 13th August. And last question है, which act is also known as Morley Minto reform? तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म के नाम से किस अधिनियम को जाना जाता है? India council act 1861, India council act 1892, India council act 1909 या इंडिया काउंसिल एक्ट 1919। तो इस तरह से इन दसों प्रश्न के उत्तर दीजिएगा। आशा करता हूं कि आज का भी क्लास आप लोगों को अच्छी लगी होगी। और दोस्तों अच्छी लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।